तिलहन के मोर्चे पर देश के लिए अच्छी खबर। जी हाँ, देश में धीरे धीरे तिलहन का उत्पादन बढ़ रहा है, खासतौर पर sarson का। इसके पीछे की बड़ी वजह है अच्छा दाम। पिछले दो साल से sarson का बाजार भाव न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी MSP से ज्यादा मिल रहा है। ऐसे में किसान गेहूँ और दूसरी रबी फसलों की बजाय इस पर फोकस कर रहे हैं, जिसका नतीजा ये है कि पिछले दो साल में sarson का उत्पादन उनतीस फीसद बढ़कर इक्यानवे लाख चौबीस हजार से एक सौ सत्रह लाख छियालीस हजार टन पहुँच गया है। रबी अभियान पर आयोजित कृषि सम्मेलन में केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने sarson का उत्पादन बढ़ने का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि sarson की उत्पादकता में 10 फीसद का इजाफा हुआ है और इसका उत्पादन 1331 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर से बढ़कर अब चौदह किलोग्राम प्रति हेक्टेयर हो गया है। रैपसीड और sarson का रकबा 2019-20 में अड़सठ दशमलव पाँच छः से सत्रह फीसद बढ़कर 2021-22 में अस्सी दशमलव पाँच आठ लाख हेक्टेयर हो चुका है। उन्होंने ये भी बताया कि sarson का बढ़ा हुआ उत्पादन पाम oil और सूरजमुखी तेल के आयात को कम करने में मदद करेगा। सरकार अब sarson मिशन की तर्ज पर विशेष तौर पर सोयाबीन और सूरजमुखी मिशन भी लागू कर रही है ताकि इसका उत्पादन भी तेजी से बढ़ सके और भारत जल्द से जल्द तिलहन के मामले में आत्मनिर्भर हो और भारत खाद्य तेल की अपनी जरूरतों का तकरीबन पैंसठ फीसदी import करता है, उसे कम किया जा सके। भारत में सालाना करीब सत्तर हजार करोड़ रुपए का खाद्य तेल आयात होता है, क्योंकि अपने देश में तिलहन फसलों का उत्पादन काफी कम है। हम पाम oil का आयात सबसे ज्यादा कर रहे हैं, जबकि ये तेल सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। कुल मिलाकर हम खाद्य तेल के मामले में इंडोनेशिया, मलेशिया और रूस पर निर्भर हैं। भारत में खाद्य तेलों की कमी की वजह से ही पिछले एक साल में इसका दाम काफी बढ़ा है। केंद्रीय कृषि मंत्रालय की रिपोर्ट के मुताबिक sarson उत्पादन में राजस्थान अव्वल है। यहाँ अकेले देश का करीब चालीस सर, चालीस फीसद sarson का उत्पादन होता है और दूसरे नंबर पर हरियाणा है, जहाँ देश की करीब चौदह फीसदी sarson पैदा की जाती है। sarson उत्पादन में मध्य प्रदेश की हिस्सेदारी बारह फीसदी है, जबकि उत्तर प्रदेश में ग्यारह फीसदी तो पश्चिम बंगाल में नौ फीसदी sarson का उत्पादन किया जाता है। वहीं कृषि वैज्ञानिकों के अनुसार गेहूँ के मुकाबले sarson की खेती में ज्यादा फायदा है, क्योंकि इसका दाम MSP से डबल तक पहुँच जाता है। ऐसे में किसानों को तिलहन खासतौर पर sarson की खेती पर फोकस करने की जरूरत है। Bureau report, market times TV.